Hey Plantaholics, Welcome back to my channel. Hope you're doing well. Friends, this video is all about my April gardening works. So friends, I had a lot of work in the garden today, so this is why I thought I should share this video with you so you can also share this video to be beneficial. So in the beginning, you can see here my new plant when a plant starts to get out of the garden. So friends, you have to remove these buds, because this is one way of finding out of the flowering. शुरू हो जाती है तो आपका प्लांट जो होगा वो मर भी सकता है तो अगर आपको इससे फोलिएज ग्रोज चाहिए तो फिर फ्रेंट्स आपको इसकी बर्ड्स हटानी हटानी क्योंकि हम इन्हें बाई ही करते हैं इनकी बहुत ही कुपसूरस सी लीव्स की वज़े से तो अगर आपके यहां भी इंडो प्लांट्स जैसे फोलिएज प्लांट्स में बढ़िंग शुडू होगी तो आप ज़रूर हटा दीजे इधर फ्रेंड्स मैंने आज कुछ ब्लांट्स भी नए बाई कि तो वह भी मैं आपको इस वीडियो में दिखा देती हूँ यह आप आपको दिखा देते हूँ GRAFTED ही प्लांट्स है वह लाइफ फ्लाट्स में मैंने बट के अटेज हrie देखा है अलग साही कालर निकलेगा तो मैंने इसको बायक एक अच्छा स्ट्राइब चय बलांट्स वह एक हैं तो इन दो अडरिनिय PF के प्लांट्स को बायकिया इसके सा अगर आपके पास भी इस तरीके के जो समर फ्लारिंग प्लांट्स आपने अभी तक आड निकिन को ज़रूर लगाईए आप यह देखे यह विंकाज मेरे अल्मोस्ट दो साल पुराने हैं तो यह भी मैं आपको दिखा दिखा देनों काफी लंबे टाइम तक यह hybrid वराइटी ह जो मेरे पास चली है इधर फ्रेंट्स आपको कुछ और जरूरी काम अगर आपके यह भी गार्डन में इस तरीके से सूखी लीव जैसे यह पीस लीली में नीचे लगी हुई है तो आपको इस तरीके से जो स्पेंट लीव होती हैं उनको जरूर से जरूर हटा दीजे नहीं लगता है इधर फ्रेंट्स जो नेक्ट्स में आज काम कर रही हूं वह यह है मेरे जो बुगनवेलियास के प्लांट्स ने फ्लारिंग बहुत अच्छे से गीती है इस सीजन कुछ में फिर से बढ़ सारी है कुछ में फ्लारिंग होके खतम होगी तो जिसमें खतम हुई तो कोई नहीं हो रही जैसे मैं यह कट और आगे कोई घ्रोथ नहीं हो रही है तो इस तरीके से आप फटा दिज़े या फिर आपको लग रहा है कि कोई ब्रांच आप जैसे टुटी लुक मुझे पसंदे तो अगर वाइन का लुक लेती है तो इस वज़े से भी मैं इसकी प्र अपनी पूरी की पूरी इनर्जी जो होता है वो एक तरीके से जब फ्लारिंग खतम हो जाती तो तने में लगा देता है आप पूछते हो ना कि आपके प्लांट्स का जो ट्रंक है वो इतना खुबसूरत सा कैसा है तो उसका सबसे बड़ा रीजन यही है आप अगर टाइमली प्रूनिंग कर दोगे अपने प्लांट्स की तो आपको भी बहुत ही खुबसूरत हेल्दी और मोटा सा ट्रंक मिलेगा जैसे कि आप यह देख सकते हो पॉट में यह इतना खुबसूरत सा ट्रंक है तो यह चीज आप जरू से जरू करिएगा आप यह दे निकल रही हो और फ्रेशली फ्रेंट बड्स भी आ रही है न्यू शूट्स आ रही है बेजर शूट्स भी आ रही है उसका एक रीजन यह है कि अगर आप मल्चिंग कर दोगे तो इनको मॉश्यर फ्रेंट यह शाम का पानी डाला हुआ है मॉर्निंग में मैं शूट भी कर र तो आप इधर जो आप मेरे नेक्स जो इधर प्लांट देख लें जिसमें मुझे करना यह मेरे जीनिया के प्लांट से जिनके नीचे फ्रेंट आज में वाटर ट्रेश को लगाँगी क्योंकि इन्हें भी मॉश्यर की रिक्वाइर्मेंट होती है तो आप इस समय मॉल्चिं तो इसमें जो एक्सिस वाटर होगा वो नीचे आ जाएगा उससे फाइदा यह होगा अगर मैं सुबह अर्ली मॉनिंग में पानी डाल रहें तो शाम तक मेरे प्लांट जो होंगे वो जुल से नहीं इतनी जादा तेज धूप में इसका यह बेनिफिट बहुत होता है तो अ जादा सॉफ सी होती है तो यह जल्दी मुर्जाने लगती यह बीजिक होने लगती तो इस वहाँ से लिए इधर मेरे कुछ रोस प्लांट की मैंने लोकेशन को भी शिफ्ट कर दिया यहां पे इनको शेड वाले एरिया में रख दिया यहां पे सिर्फ उसे फ्रेंड से मॉर और 12 बजे के बात कि नहीं आती है इधर फ्रेंट्स विजो नेक्स्ट काम आपको हर हफते करना है वह है वीकली गुडाई जिसको लेके फ्रेंट्स गर्मी का भी टाई में तब भी कीजे क्योंकि वीर्ड्स जो होती है गर्मी में ऐसा नहीं कि आप हम दोग जब करते तो अपने प्लांट्स को ले लेगी और एक अडिशनल चीज में आपको बता दू इस मौसम में स्पेशली समध सीजन में गोबर की खाद को आप थोड़ा सा स्किपी कीजिएगा क्योंकि उसकी तासीर गरम होती और जादा ओवर फर्टिलाइज भी अपने प्लांट को मत कर दी जैसे कि मैंने बताया कि घरमी का टाइम होता है सबसे जादा मिली बग्स जो होते हैं वो लगते हैं और मॉस रोज़ेज होगे पोटलाका काफी जादा प्रोण होते हैं मिली बग्स को लेकर तो इस वज़े से मैं यहाँ पर आज नीम ओएल का छुड़काव कर रही हूं औ आप लोग लेक सप्रेट वीडियो जो भी मंतली गार्णिंग वर्स का बना देती हूं कि आप जब यह वीडियो देखोगे तो आप भी इसको as a consistency के साथ फॉलो करोगे जो आप रिजल्ट पूछते हो कि इतना बेतरीन सा कैसा है तो उसमें सिर्फ और सिर्फ खात का ही रोल पानी डाली अगर पानी की requirement प्लांट को हो तो यह सब और घुडाई वगेरा इसका भी result आपको अपने प्लांट में जरूर देखने को मिलेगा तो friends I hope आप लोगों को मेरा यह आज का वीडियो पसंद आया होगा friends अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आता है तो please मेरे च चैनल पर तो please मेरे चैनल को subscribe जरू कीजेगा hope you like the video thank you so much